हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तों आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपुन टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ एडी से लेकर चोटी तक कि कोई भी नस बंद या कमजोर है तो खुल जाएगी आईए जानते हैं इसके बारे में जिन लोगों के भी नसे ब्लॉक हैं बॉडी के किसी भी पार्ट की या फिर कमजोर है एक चीज बता दी जाए कि नसे जो हो सकता जिस एरिया में भी खुल नहीं पहुच पाता वो अंग कमजोर पढ़ने लगता है इसी कारण से यह क्या सकते हैं कि नसों का कमजोर होना या ब्लॉक होना इस चीज का ट्रीटमेंट आपको मैं बताने वाली हूँ जो की बहुत ही आसान है आईवेदिक तरीके से जिसक कि यहाँ जाधा होते हैं यहां नसों का ब्लॉक होना या उन में घ्मजोर है आना इस चीज का treatment हम बहुत जाधा करते हैं लेकिन आज एक आयरुवेदिक तरीके से हम treatment करेंगे तो आई ये बताते हैं इसमें क्या करना है और क्या नहीं और कैसे इसका treatment आपको perfect तरीके से करना है सबसे पहले मैं आपको बता दू कि नसों को खोलने के लिए और नसों में ताकत देने के लिए आपको अनुलोम बिलोम करना ज़रूरी है कम से कम 15 मिनट सुबह 15 मिनट शाम जो कि हमारे नसों को खोलने का काम करता है वो भी अगर आप fresh आवा में बैट कर करें तो इसके benefits कई ज़्यादा होंगे इसके लावा आपको 10 ग्राम तेज पत्ता, 10 ग्राम मिश्री, 10 ग्राम मगज चाहिए जनके शैल बहुत ही आसानी से तूर जाए और इन में से अक्रोट आसानी से निकल जाए जो बहुत हाट होते हैं वो इसके लिए beneficial नहीं है अख्रोट 10 ग्राम लेना है और काली मिर्च भी 10 ग्राम लेना है 10 ग्राम आपको अलसी लेनी है इसके साथ 2-3 ग्राम दालचीनी लेनी है इन साथों चीजों को आपस में मिक्स करके एक पौडर तयार कर लेना है इस पौडर को आपको सुबह खाली पेट गुनगुने पाने के साथ सेवन करना है इक चमच आपको इन सब को मिला कर कम से कम 10 पूरिया बनाना है और इसके एक हिस्से को आपको रोजाना लेना है वो भी गुनगुने पाने के साथ उसके एक घंटे बाद आप कुछ भी खा सकते हैं यानि आप चाहे तो नास्ता भी कर सकते हैं ये फॉर्मूला नस को बहुत ही पफट कर देता है यानि जो नस से कमजोर हो चुकी है उनको स्ट्रॉंग कर देगा और जो ब्लॉक है उनको खोल देगा उम्मिद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढून रहा हैं तो आप हमें कमेंट वाक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्थ टिप सिंधी को सब्सक्राइब करना ना भूलें हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरे लूब चारों के साथ जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें धल्दी रहें खुश रहें तैंक यू